प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दी किसानों को बड़ी सौगात, एग्रीकल्चर इंफ्रास्ट्रक्चर फाइनेंसिंग फैसिलिटी का किया उद्घाटन। साथ ही किसानों के लिए किसान सम्मान योजना की छठी किस्त भी की जारी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने ट्वीट कर कहा कि देश आत्मनिर्भर भारत बनने के लिए पूरी तरह से तैयार है। लिखा, सेना के लिए विदेशों से आयात किए जाने वाले एक सौ एक उपकरणों के आयात पर लगाया गया प्रतिबंध, सभी उपकरणों के स्वदेशीकरण के लिए हम तैयार हैं। देश में कोरोना ने फिर तोड़ा रिकॉर्ड, चौबीस घंटे में पैंसठ हजार से ज्यादा संक्रमित, आठ सौ पचहत्तर ने गंवाई जान, बावन हजार से ज्यादा हुए ठीक, एक्टिव केस छह लाख अट्ठाईस हजार के पार। आंध्र प्रदेश के विजयवाड़ा में कोविड केयर सेंटर में लगी आग, नौ मरीजों की मौत। होटल को कोविड सेंटर में किया गया था तब्दील, होटल में तीस कोरोना मरीज समेत थे चालीस लोग। जम्मू कश्मीर के कुलगाम में सेना और आतंकियों के बीच मुठभेड़, सेना को मिली थी कई दो से तीन आतंकियों के छिपे होने की सूचना, सुरक्षा बलों ने पूरे इलाके को घेरा। चंडीगढ़ में जहरीली शराब से मौत का मामले को लेकर एस सी डी ने तीसरे दिन भी किया प्रदर्शन, हीरा सिंह की अगुवाई में किया गया प्रदर्शन, पुलिस ने सभी नेताओं को हिरासत में लिया, राजभवन के आगे कर रहे थे विरोध प्रदर्शन। राज्यसभा सदस्य शमशेर सिंह दुल्लो ने पंजाब सरकार द्वारा सांसद बाजवा की सुरक्षा वापस लेने के मामले पर कहा कि पंजाब सरकार सुरक्षा के मामले में भेदभाव कर रही है, किसी को बिना किसी बात की सुरक्षा दे रखी है तो वहीं जिनको जरूरत है उनसे वापस ली जा रही है। जहरीली शराब से मौत का मामला लगातार जहां गर्माता जा रहा है, वहीं पुलिस की तरफ से अवैध शराब कारोबारियों पर नकेल कसने की भी कोशिश जारी है, लेकिन बावजूद इसके दोदा में सरेआम नाजायज ब्रांचों के जरिए शराब बेची जा रही है। इतना ही नहीं, नाबालिग भी शराब खरीद रहे हैं। खन्ना में घर के बाहर खड़ी कार में लगी आग, कार पूरी तरह से जलकर राख, फायर ब्रिगेड ने मौके पर पहुंचकर पाया आग पर काबू। समराला की पुरानी सब्जी मंडी की घटना।
फाजिल्का के जोरा सिंह महानगर में विवाहिता की संदिग्ध हालत में मौत का मामला सामने आया। परिजनों ने महिला के पति पर जहरीला पदार्थ खिलाकर हत्या करने का आरोप लगाया।